आप सभी दर्शकों को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वृश्चिक राशि वालों, साल 2022 का पहला तीन दिन, एक, दो और तीन जनवरी 2022 क्या कुछ बड़ा परिवर्तन लेकर आया है आपके जीवन में? आइए जानते हैं विस्तार से। तो सबसे पहले तो चंद्रमा साल के पहले दिन आपके लग्न में है और इसके बाद वो धनु राशि में जाएँगे। तो वृश्चिक वालों, दोपहर तक थोड़ा सा आपको संभल के रहना होगा एक जनवरी को। थोड़ा सा खासकर चोट चपेट से बचना होगा और ध्यान रखना है अपना। दोपहर के बाद चीज़ें आपके पक्ष में आ जाएँगी। दूसरी तरफ जो वृश्चिक वाले हैं, घर की बात बाहर किसी से भी ना कहें। परिवार की नज़र जरूर उतार लें, क्योंकि किसी की बुरी नज़र लगी हुई है जिसका दूर किया जाना अति आवश्यक है। इस समय आपके आ, कहने का मतलब कि आपको थोड़ा सा संभल के रहना है और अपनों के ऊपर भरोसा रखना है, गैरों पर नहीं, क्योंकि अपने अपने होते हैं। पर फिर भी थोड़ा सा दिमाग में अनहोनी का डर है, तो ये चिंता हालाँकि बेवजह होगा, इसलिए हमने कहा नज़र उतार लें। आइए जानते हैं विस्तार से इन तीन दिनों में होगा क्या। देखिए, घर में किसी उलझन को सुलझाते समय तो अपनों की भावनाओं का अनदेखा ना करें, उतावलापन प्रेम संबंध में मत दिखाएं और ज़्यादा लव पार्टनर की ज़िंदगी में दखल अंदाजी भी ना दें। जो जैसा है उसको वैसे ही चलने दें। दाम्पत्य जीवन को थोड़ा और बेहतर बनाना है, थोड़ा समय दीजिए, बहुत आवश्यक है। वैसे तो सूर्य दसम भाव के स्वामी के रूप में दूसरे भाव में है, जिसके कारण क्या होगा, पैसे आप आराम से कमा लेंगे और जो भी पुराने फंसे हुए रुके हुए धन है या कर्ज है वो, वो फंसा हुआ वो आपको वापस मिल जाएगा। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए बढ़िया है, मीडिया से जुड़े हैं तो भी आपके लिए अच्छा है। और वैवाहिक जीवन में चूंकि यहाँ पर अच्छा है, पर थोड़ा सा उनके ऊपर ख्याल भी रखना है उनका। भविष्य की योजनाएं जो भी बनाए वो गुप्त रखें, किसी को भी मत बताएं, वरना शत्रु विरोधी कहीं ना कहीं आपको परेशान करेगा। और अपनों का सपोर्ट की आवश्यकता हर किसी को होता है, तो ये सपोर्ट आपके मनोबल को बढ़ाएगा और बढ़ा हुआ मनोबल आपको दुनिया पर राज कराएगा। अब देखिए दूसरी तरफ पैसों का लेन देन आप करेंगे, लेकिन किसी पर भी अंधा भरोसा ना करें। कहीं यात्रा पर जाना, अगर आप जाना है आपको तो शत्रु विरोधी से भी जरा सावधान रहिएगा, किसी पर भी भरोसा करना सही नहीं है। अपनी आदतों में थोड़ा सा बदलाव लाइए। और हालाँकि परिवार का सपोर्ट मिलेगा, सुख मिलेगा, घर परिवार में कोई शुभ मांगलिक कार्य होंगे जो आपके जीवन में खुशियों का रंग घोलेगा। लेकिन मैनेजमेंट का भी ध्यान रखना है धन का, और निवेश में सावधानी रखना है। विवाह प्रेम के मामलों में भी आपको सफलता मिलेगी। हालाँकि थोड़ा सा परिवार में किसी का स्वास्थ्य परेशान कर सकता है, तो ऐसे में थोड़ा सा यहाँ भी आपको ख्याल रखना है। अब बुध का भी राशि परिवर्तन हो रहा है, हो चुका है और बुध आपके अष्टम एकादश भाव के स्वामी हैं। ऐसे में जो लोग जॉब बदलना चाहते हैं ये तीन दिन बढ़िया है।
राजनीति के कारण छोटी मोटी टेंशन है, लेकिन फिर भी कोई गुड न्यूज़ मिल रही है और यात्रा वगैरह के योग बन रहे हैं। हालांकि आपके लिए बुध आशीर्वाद ही दिए हुए हैं, लेकिन शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र आपकी राशि से द्वितीय भाव धन भाव में गोचर, तो शुक्र का प्रभाव आपके आर्थिक स्थिति को बेहतर करेगा। कहीं पैसा फंसा हुआ धन है वो वापस करेगा। वाणी की कुशलता से आप कठिन परिस्थितियों पर भी विजय प्राप्त करेंगे। ससुराल पक्ष से मतभेद मत बढ़ने दें। विवाह संबंध में थोड़ा विलंब हो सकता है, लेकिन आप तैस में मत आइए, शांत रहिए, चीज़ें खुद ब खुद बेहतर होगी। पर अगर हम आपके लव लाइफ की बात करें तो पर्सनल लाइफ में जो भी टेंशन है ना, वो आपके उदासी इस लाइफ को भी थोड़ा सा परेशानी में डालेगा। इसलिए प्रेम जीवन में तनाव महसूस करेंगे, क्योंकि बहुत सारे टेंशन घर के हैं। और जीवन साथी का व्यवहार पर थोड़ा सा ध्यान दें और उनको समझाइए, कोई भी नकारात्मक चीज़ें हैं तो उनसे बाहर निकलिए। आप चाहें तो घर में पूजा पाठ करवा सकते हैं तो अच्छा रहेगा। तो कुछ परेशानी है तो ये परेशानी को आप दूर भगाइए। परिवार में जो भी चिंता का माहौल है, मानसिक टेंशन है, उसको हटाइए, क्योंकि इस समय अपनों के साथ मिल बैठ कर कोई आप चीज़ों को बेहतर बेहतर चीज़ यानी कि अच्छी फीलिंग, अच्छी सोच, अच्छी फिल्म देखें, म्यूजिक सुने, एक दूसरे के सामने खुलकर हंसे, छोटी छोटी चीज़ों को इग्नोर करें, तो कहीं ना कहीं चीज़ें एक बार फिर से बढ़िया हो जाएगी। वैसे गणपति जी की आराधना करके ही दिन की शुरुआत करें तो ज़्यादा अच्छा है। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव।